रितिक के बारे में कौन सी थी खास ख़बर? रितिक अब कौन सी नई फिल्म करने वाले हैं? हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है बॉली ग्राथ स्टूडियोस में कुछ दिनों पहले ये खबरे आ रही थी कि अक्टर रितिक रोशन फिल्म विकरम वेधा में अब काम नहीं करेंगे बता दे कि फिल्म को रिलाइन्स इंटर्टेन्मेंट और फ्राइडे फिल्म वर्क्स मिल कर बना रहे हैं खबरों की वाने तो रितिक इस फिल्म से जुड़े हैं और इस वें वो विजे सेतुपती का रोल ने भाने जा रहे हैं फिल्म तामिल की सूपर हिट मुवी विकरम वेधा का हिंदी रीमेक है फिल्म डिजनी प्लस हॉट स्टार पर रिलीस की जाएगी और इसी के साथ रितिक का ये पहला OTT डेब्यू होगा बता दे कि पहले इस फिल्म के लिए आमिर खान को ये रोल ओफर किया गया था लेकिन अक्टर के मना करने के बाद मूवी रितिक के हाथ लगी फिल्म में रितिक धूम के बाद दूसरी बार विलन के रोल में दिखेंगे तो वहीं सैफ अली खान हीरो के रूप में नजर आएंगे अब फिल्म में सैफ का फर्स्ट लुक भी सामने आ चुका है जिसे रितिक ने अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया है दरसल सैफ अली खान सोशिल मीडिया पर नहीं है ऐसे में रितिक ने उनका लुक शेयर करते हुए सैफ के साथ काम करने की अपनी उच्शुकता भी जाहिर की है विक्रम वेधा एक अक्शन ड्रामा फिल्म है जिसमें पुलिस और गैंक्स्टर की कहानी को दिखाया गया है ये फिल्म माइथोलोजिकल कहानी विक्रम वेताल से प्रेरित है फिल्म में रितिक को गैंक्सर की भूमिका में देखा जाएगा जबकि सैफ पुलिस आफिसर का किरदार निभा रहे हैं ये 2017 में इसी नाम से रिलीज हुई सूपर हिट तमिल फिल्म की रीमेक है लोगों को विकरम वेदा का इंतजार है बता दे कि इससे पहले 10 जिन्वरी को फिल्म के से रितिक ने अपना पहला लुक शेयर किया था विकरम वेदा के अलावा खबरे ये भी आ रहे हैं कि रितिक मशूर अंगरीजी वेब सीरीज नाइट मैनेजर के हिंदी रीमेक में भी नजर आने वाले हैं इसे भी OTT पर रिलीज किया जाएगा वहीं OTT प्लाटफर्म के अलावा आक्टर दिपेका पादू को उनके साथ अपनी फिल्म फाइटर में भी नजर आएंगे इसके अलावा शारू खान की फिल्म पठान में भी रितिक को बत और स्पेशल गेस्ट देखा जा सकता है तो दोस्तों आप कितने excited हैं रितिक रोशन को बड़े परदे पर देखने के लिए अपने विचार हमारे साथ कमेंट सेक्शन में जरूर शेर करें और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग्राथ स्टूडियोज